प्यारे बच्चों नमस्कार और एक बार पुनः स्वागत है आपका मेरे YouTube channel NTA NET Political Science में। हम बात कर रहे थे वित्त आयोग की और 12 वित्त आयोग को हमने पढ़ लिया था। इसी कड़ी में आज हम 13वें और 14वें वित्त आयोग का अध्ययन करेंगे। तो आइए प्रारंभ करते हैं अपने वीडियो को। वीडियो को प्रारंभ करने से पूर्व आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके सबसे पहले। तो आइए करते हैं वीडियो को प्रारंभ। तेरहवें वित्त आयोग का गठन, भारत के तेरहवें वित्त आयोग का गठन 13 नवंबर 2007 को किया गया था और जो इसके अध्यक्ष थे वो विजय एल केलकर थे। इसकी पूर्वभावी समय अवधि 1 अप्रैल 2010 से 31 मार्च 2015 थी। आयोग ने 30 दिसंबर 2009 को राष्ट्रपति को अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की थी। तो अध्यक्ष के अलावा जो इसमें सदस्यगण थे वे थे सुमित बोस जो सचिव थे तेरहवें वित्त आयोग के। इसके अलावा बी के चतुर्वेदी, इंदिरा राजा रमन, अतुल शर्मा और संजय मिश्रा इसके अन्य सदस्य थे। जो आयोग की मुख्य सिफारिशें या अनुशंसाएं थी वे थी, पहला, विभिन्न केंद्रीय करों को निवल प्राप्तियों में राज्यों का हिस्सा संचार की अवधि के प्रत्येक वर्ष के लिए 32% होगा। अब तक यह 30.5% था, यानी कि तेरहवें वित्त आयोग से पूर्व 32% किया गया। दूसरी अनुशंसा थी, केंद्र सरकार के विभिन्न करों की निविल प्राप्तियों में से, या निविल का अर्थ है टोटल प्राप्तियों में से 32% प्राप्तियां राज्यों को दी जाएगी। तीसरा था, राजस्व खाते पर राज्यों को समग्र अंतरणों पर निदिष्टात्मक सीमा केंद्र की सकल राजस्व प्राप्तियों के 39.5% पर नियत की जाए। चौथा था, मध्यावधिक राजकोषीय योजना एक आशय विवरण के बजाय प्रतिबद्धता का विवरण होना चाहिए। और अगला था, कर व्यय सरकारी निजी भागीदारी देयताओं तथा प्राप्तियों एवं व्यय अनुमानों के अंतर्हित परिवर्तियों के ब्यौरे सहित बजट एफएफटीपी के लिए नए प्रदान विनिर्दिष्ट किए जाएं। इसके अलावा वित्तीय विनियमन एवं बजट प्रबंध अधिनियम में उन प्रघातों के स्वरूप को निर्दिष्ट किया जाना आवश्यक है जिनके लिए उसके तहत लक्ष्यों में ढील दिया जाना आवश्यक होगा।
ऐसी आशा की जाती है कि राज्य वर्ष 2011-12 तक अपने राजकोषीय सुधार मार्ग पर वापस आने में असमर्थ हो जाएँगे, इसलिए वे अपने अपने एफआरटीएम अधिनियमों में यथानुसार संशोधन करें। आठवीं अनुशंसा थी, राज्य सरकारें सामान्य निष्पादन अनुदान के लिए तथा विशेष क्षेत्र निष्पादन अनुदान के उसी दशा में पात्र होंगी जब वे स्थानीय अनुदानों के अर्थ में निहित राष्ट्रीय आपदा विधि में विलयित कर दिया जाए। उसी प्रकार राज्यों की विपदा राहत निधि को संबंधित राज्य की आपदा अनुक्रिया निधि में विलयित कर दिया जाए। ग्यारहवीं अनुशंसा थी, आठ राज्यों के लिए पंचाट अवधि 2010-15 में इक्यावन हजार आठ सौ करोड़ रुपए का कुल आयोजना भिन्न राजस्व अनुदान अनुशासित किया गया है। विशेष श्रेणी के तीन राज्यों को जो आयोजन भिन्न राजस्व घाटे की स्थिति से उभरे हैं, उनके लिए 1500 करोड़ का निष्पादन अनुदान अनुशासित किया गया है। तो इसके अलावा जो वर्ष 2011-12 से वर्ष 2014-15 के चार वर्षों के लिए सड़कों व पुलों के अनुरक्षण अनुदान हेतु 19,930 करोड़ रुपए की राशि की अनुशंसा भी इस आयोग ने की थी। इसके अलावा प्रारंभिक शिक्षा के लिए जो अनुदान राशि थी उसको चौबीस हजार अड़सठ करोड़ रुपए की अनुशंसा करने की सिफारिश की गई थी। राज्य विशिष्ट आवश्यकताओं के लिए सत्ताईस हजार नौ सौ पैंतालीस करोड़ रुपए के अनुदान की अनुशंसा की गई थी। वन, अक्षय ऊर्जा तथा जल क्षेत्र प्रबंधन अनुदानों के रूप में पाँच हजार करोड़ रुपए अनुदान अनुदान की अनुशंसा की गई थी। राज्यों की सहायता अनुदान के रूप में पंचाट अवधि के लिए इकतीस हजार सॉरी तीन लाख अट्ठारह हजार पाँच सौ इक्यासी करोड़ रुपए की कुल राशि अनुशंसित की गई है। तो इस तरह तेरहवें वित्त आयोग की सिफारिशों से 2010-11 से और 2014-15 की पाँच वर्षों की अवधि में राज्यों को केंद्रीय करों एवं शुल्कों के हिस्से के रूप में कुल चौदह हजार सॉरी चौदह लाख अड़तालीस हजार छियानबे करोड़ रुपये तथा सहायता सहायता अनुदान के रूप में दो लाख अट्ठावन हजार पाँच सौ इक्यासी करोड़ रुपये अर्थात कुल सत्रह लाख छः हजार छः सौ सतहत्तर करोड़ रुपये प्राप्त होने का अनुमान था। तो ये मुख्य रूप से जो ये चौदह लाख अड़तालीस हज़ार जीरो छः करोड़ रुपये तथा सहायता अनुदान के रूप में दो लाख अट्ठावन हज़ार पाँच सौ इक्यासी करोड़ रुपये इस रकम को पूछा जा सकता है। बाकी प्रारंभिक शिक्षा या जो अन्य विशिष्ट आवश्यकताओं के लिए जितने धन की अनुशंसा की है, ये कई बार पूछ लिए जाते हैं। बाकी यहाँ से कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अगर बनता है तो अध्यक्ष और सदस्यों से बन सकता है, या फिर अगर लॉन्ग आंसर टाइप में आता है कि तेरहवें वित्त आयोग की अनुशंसाओं को बताइए, तो तब आपको जो सोलह पॉइंट है उन सोलह पॉइंट में से कम से कम आठ दस पॉइंट अवश्य याद होने चाहिए। अब हम चौदहवें वित्त आयोग को देखते हैं। चौदहवें वित्त आयोग को देखने से पूर्व राज्यों के बीच कर की राशि को बांटने के क्या पैमाने हैं, यह भी आपको जानना जरूरी है, कई बार पूछ लिया जाता है। तो जो राज्यों के बीच करों के बंटवारों को बांटने के पैमाने हैं वो ये पांच पैमाने हैं। पहला, जनसंख्या। 1971 के आधार पर जनसंख्या का निर्धारण किया जाता है और जनसंख्या के आधार पर 17.5% का भार दिया जाता है। दूसरा है जनसांख्यिकीय बदलाव, उसके आधार पर 10% का भारांक दिया जाता है। आय असमानता को 50% भारांक दिया जाता है और पर्यावरण कितना है, फॉरेस्ट कितने हैं, उसका भी 7.5% भारांक होता है। इस आधार पर जो कर का बंटवारा होता है वो किया जाता है। अब चौदहवें वित्त आयोग पर हम देखते हैं तो चौदहवें वित्त आयोग ने 15 दिसंबर 2014 को अपनी रिपोर्ट राष्ट्रपति को सौंपी थी और आयोग द्वारा जो सिफारिशें की गई थी वो इस प्रकार है। कुल संघ कर राजस्व में राज्यों का हिस्सा 32% से बढ़ाकर 42% प्रतिशत कर दिया गया था। ये एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है एग्जाम की दृष्टि से। इसके अलावा आयोग की सिफारिशों के अनुसार वर्ष 2019-20 तक जो ये पाँच साल की अवधि में थी, उसमें राज्यों को कुल मिलाकर उनचालीस पॉइंट अड़तालीस लाख करोड़ रुपए की राशि मिलनी थी। पंचायतों और नगरपालिकाओं सहित सभी स्थानीय निकायों निकायों को 31 मार्च 2020 को जो समाप्त होने वाले पाँच वर्ष की अवधि थी, उसके लिए कुल दो लाख अट्ठासी हजार करोड़ रुपए के अनुदान का प्रावधान किया गया था। यानी कि पहली बार जो स्थानीय निकाय थी उनके लिए एक बहुत बड़ी रकम अनुदान के रूप में दी गई थी। चौथा, वित्त आयोग ने वित्तीय समेकन संबंधी सुझाव भी प्रस्तुत किए हैं। इसमें 2016-17 के बीच राजकोषीय घाटा जीडीपी के तीन प्रतिशत के दायरे में लाने का प्रावधान किया गया था, अनुशंसा दी गई थी। तो ये भी इम्पोर्टेंट है, पूछा जा सकता है।
अगला, राजस्व घाटे को 2019-20 तक पूरी तरह से समाप्त करने का लक्ष्य रखा गया था और एक बहुत महत्वपूर्ण लक्ष्य रखा गया था। आयोग ने Fiscal Responsibility and Budget Management Act कानून में संशोधन का सुझाव दिया है। इसके अतिरिक्त आयोग ने राष्ट्रीय निवेश फंड यानी कि नेशनल इन्वेस्टमेंट फंड को ख़त्म करने की सिफारिश भी की है, जिससे सरकार के लिए सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनियों से होने वाली वाली आय को तुरंत खर्च करना आसान होगा। अगली सिफारिश जो चौदहवें वित्त आयोग की थी वह थी, आयोग ने कहा था कि सरकारी कंपनियों में विनिवेश से मिलने वाली रकम का एक हिस्सा राज्यों को भी दिया जाना चाहिए। यानी कि अगर सरकार डिसइन्वेस्टमेंट करती है, विधि विनिवेश कहते हैं जिसे, इसका तात्पर्य है कि सरकार जो अपनी सरकारी उपक्रमों को बेचती है तो उससे जो रकम प्राप्त होती है उसका एक हिस्सा राज्यों को भी दिया जाना चाहिए। बहुत महत्वपूर्ण सिफारिश की थी। इसके अतिरिक्त आयोग ने बिजली चोरी पर सख्ती करने की भी सिफारिश की थी, जिससे बिजली चोरी कम होगी और इससे केंद्र सरकार का सब्सिडी का जो बोझ है वो कम होगा। आयोग ने पंद्रह से 2015 से 2020 के पाँच वर्षों में पंचायतों के लिए दो लाख दो सौ बयानबे करोड़ रुपए और नगर पालिकाओं के लिए सतासी हज़ार एक सौ तैंतालीस करोड़ रुपए का प्रावधान किया था। इसके अतिरिक्त आयोग ने सबसे अधिक करों का हिस्सा उत्तर प्रदेश को दिया था, जिसको कुल कर आवंटन का सत्रह पॉइंट पचानबे प्रतिशत दिया गया था। इसके बाद बिहार को नौ पॉइंट छियासठ, मध्य प्रदेश को सेवन पॉइंट फाइव फोर और पश्चिम बंगाल को सेवन पॉइंट थ्री टू हिस्सा दिया गया था। अन्य राज्यों की स्थिति यह है। और जो चौदहवां वित्त आयोग था उसकी रिपोर्ट में जम्मू कश्मीर को कुल पाँच सालों के लिए उनसठ हज़ार छः सौ छियासठ की करोड़ हज़ार करोड़ की सहायता दी जाएगी, जबकि अन्य राज्यों जैसे हिमाचल प्रदेश को चालीस हज़ार छः सौ पच्चीस करोड़, आंध्र प्रदेश को बाईस हज़ार एक सौ तेरह करोड़ और नागालैंड को, तो ये उतना महत्वपूर्ण नहीं है। वित्त आयोग किन मापदंडों के आधार पर राज्यों को केंद्र से करों में हिस्सा दिलवाने की सिफारिश करता है, यह आपने देखा। तो इसके साथ ही तेरहवें और चौदहवें वित्त आयोग का अध्ययन आपने किया और इसके साथ ही हमारा जो अभी पंद्रहवां वित्त आयोग है उसका अध्ययन हम करेंगे। आज का समय काफ़ी हो चुका है, इसलिए अपने वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। इसके साथ ही लगभग हमारा जो केंद्र राज्य वित्तीय संबंध है वह समाप्त हो चुका है। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से अवश्य बताएं और जब अच्छा लगा हो तो लाइक अवश्य करें। आप लोगों ने मुझे सुना, आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।